नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में जिसका नाम है Sahitya Saundarya. Sahitya Saundarya में आज हम कक्षा नौवीं के लिए तुम कब जाओगे अतिथि ये पाठ पढ़ने जा रहे हैं। इसके लेखक हैं शरद जोशी जी। तो आइए पढ़ते हैं तुम कब जाओगे अतिथि। इस पाठ की विशेषता है कि इसमें अतिथि अर्थात बिना तिथि बताए आने वाले मेहमान के कारण होने वाली समस्याओं पर प्रकाश डाला गया है। इस पाठ को पढ़ने के दौरान आप एक चीज़ और सीखोगे कि एक अच्छे अतिथि के कौन से गुण होते हैं जो आपको अपनाने चाहिए और बुरे अतिथि बनकर किसी के घर कभी नहीं जाना चाहिए। तो जब मैं पाठ पढ़ूंगी तो आप पाठ पढ़ने के तरीके को भी ज़रा ध्यान से सुनिएगा ताकि आप भी बड़े प्रभावी ढंग से इस पाठ को पढ़ सकें। तो आइए पढ़ते हैं पाठ तुम कब जाओगे अतिथि। तुम कब जाओगे अतिथि, शरद जोशी लेखक। आज तुम्हारे आगमन के चतुर्थ दिवस पर यह प्रश्न बार बार मन में उमड़ घुमड़ रहा है कि तुम कब जाओगे अतिथि। तो पहला प्रश्न यही बन जाता है कि कौन से दिन तक लेखक के घर में अतिथि रुके हुए हैं। वह चार दिन तक रुके हुए हैं। आगे बढ़ते हैं। तुम जहां बैठे निस्संकोच सिगरेट का धुआं फेंक रहे हो, ठीक उसके सामने कैलेंडर है, देख रहे हो ना? इसकी तारीखें अपनी सीमा में नम्रता से फड़फड़ाती रहती हैं। यहाँ पर कहा गया है इसकी तारीखें नम्रता से फड़फड़ाती रहती हैं। यहाँ नम्रता की बात की गई है। विनम्र कैलेंडर कैसे हो सकता है? यहाँ कैलेंडर का मानवीकरण किया गया है कि इसकी तारीखें विनम्रता से फड़फड़ा रही है, अर्थात वो तारीख हटाने वाला पर्ची वाला कैलेंडर जो होता है उसकी बात यहाँ हो रही है। तो लेखक कहते हैं कि वो तारीखें रोज़ मैं तुम्हें दिखा दिखा कर बदल रहा हूँ, फिर भी तुम्हें समझ में नहीं आ रहा है कि तुम्हें यहाँ रहते हुए तीन दिन बीत चुके हैं, चार दिन बीत चुके हैं। तुम जानते हो अगर तुम्हें हिसाब लगाना आता है तो यह चौथा दिन है, तुम्हारे सतत आतिथ्य का भारी चौथा दिन। सतत आतिथ्य मतलब दिन रात तुम्हारी सेवा, सुबह दोपहर शाम अच्छा खाना, साफ सुथरा बिस्तर, सारी सुख सुविधाएं अतिथि को दी जाती है, जिससे दिन रात उनके पीछे काम करना पड़ता है, इसलिए सतत आतिथ्य की बात की गई है। पर तुम्हारे जाने की कोई संभावना प्रतीत नहीं होती। लाखों मील लंबी यात्रा करने के बाद एस्ट्रोनॉट्स भी इतने दिन चांद पर नहीं रुके थे जितने दिन तुम छोटी सी यात्रा करके मेरे घर में आए हो। तुम अपने भारी चरण कमलों की छाप मेरी ज़मीन पर अंकित कर चुके हो। तुमने एक अंतरंग निजी संबंध मेरे साथ स्थापित कर लिया। तुमने मेरी आर्थिक सीमाओं की बैंजनी चट्टान देख ली। अब आर्थिक सीमाओं की बैंजनी चट्टान देख ली का क्या मतलब है कि तुम पूरा देख चुके हो कि मैं किस हद तक तुम्हारी मेहमान नवाजी कर सकता हूँ। मैं अपनी सारी जो है सीमाएं क्रॉस करके तुम्हारी मेहमान नवाजी कर चुका हूँ। तुम मेरी काफ़ी मिट्टी खोद चुके हो, अर्थात तुमने मेरा बहुत सारा खर्च भी करा दिया है। अब तुम लौट जाओ अतिथि, तुम्हारे जाने के लिए यह उच्च समय अर्थात हाई टाइम है। क्या तुम्हें तुम्हारी पृथ्वी नहीं पुकारती? अर्थात क्या तुम्हें अपने घर की याद नहीं आती? क्यों नहीं अपने घर वापस लौट जाते? मन ही मन यह सब बातें कौन कह रहे हैं? लेखक कह रहे हैं। किसे? अतिथि से। मन ही मन, सामने सामने नहीं। उस दिन जब तुम आए थे मेरा हृदय किसी अज्ञात आशंका से धड़क उठा था, अर्थात मेरे दिल की धड़कनें बढ़ गई थी। अंदर ही अंदर कहीं मेरा बटुआ कांप गया था। तो यहाँ पर प्रश्न बनता है, बटुआ कांपने से क्या तात्पर्य है? तो अंदर ही अंदर कहीं ना कहीं लेखक को इस बात का अंदेशा हो गया था कि अब मेरा अच्छा खासा पैसा जो मेहमान नवाजी में खर्च होने वाला है, इसलिए बटुआ पहले ही डर कर कांप गया कि हाय अब मुझे हल्का होना पड़ेगा, बहुत सारा पैसा मेहमान नवाजी में खर्च होने वाला है। उसके बावजूद एक स्नेह भीनी मुस्कुराहट के साथ मैं तुमसे गले मिला था और मेरी पत्नी ने तुम्हें सादर नमस्ते की थी। तुम्हारे सम्मान में ओ अतिथि, हमने रात के भोजन को एकाएक उच्च मध्यम वर्गीय डिनर में बदल दिया था। अब डिनर बोलने पर बड़ा गरिमामय लगता है कि डिनर पे हमें बुलाया गया है, भोजन पे बुलाया गया है, सुनकर ऐसा लगता है हाँ साद, सीधा साधा सा खाना होगा, लेकिन डिनर की बात सुनकर बड़ा वजन वाली बात लगती है। इसलिए यहाँ लेखक ने व्यंग्यात्मक रूप से कहा है कि हमने रात के भोजन को उच्च मध्यम वर्ग के डिनर में बदल दिया। तुम्हें स्मरण होगा कि दो सब्जियों और रायते के अलावा हमने मीठा भी बनाया था। इस सारे उत्साह और लगन के मूल में एक आशा थी, तुम कब जाओगे अतिथि। तो लेखक कह रहे हैं कि मैंने सोचा था कि मेरे मान सम्मान के बाद तुम आराम से खुश होकर यहाँ से चले जाओगे। लेखक कहते हैं कि हमने आपका अच्छा खासा आतिथ्य किया, सत्कार किया, क्योंकि हमारे मन में कहीं ना कहीं ये बात थी कि आज हम आपका पूरा मान सम्मान और आदर सत्कार करेंगे और कल किसी रेल से एक शानदार मेहमान नवाजी की छाप अपने दिल में लेकर आप चले जाओगे। हम तुमसे रुकने के लिए आग्रह करेंगे पर तुम नहीं मानोगे और एक अच्छे अतिथि की तरह यहाँ से चले जाओगे। पर ऐसा नहीं हुआ। दूसरे दिन भी तुम अपना अतिथि सुलभ मुस्कान लिए घर में ही बने रहे।
हमने अपनी पीड़ा पी ली, मतलब हमने अपने दुख को पी लिया और प्रसन्न बने रहे। स्वागत सत्कार के जिस उच्च बिंदु पर हम तुम्हें ले जा चुके थे, वहाँ से नीचे उतरकर हमने दोपहर के भोजन को लंच की गरिमा प्रदान की और रात्रि को तुम्हें सिनेमा भी दिखाया। अर्थात इतनी मेहमान नवाजी की, अच्छा खाना खिलाया, सिनेमा दिखाने भी ले गए। हमारे सत्कार का यह आखिरी छोर है जिससे आगे हम किसी के लिए नहीं बढ़े। इसके तुरंत बाद भावभीनी विदाई का वह भीगा हुआ क्षण आ जाना चाहिए था। लेखक कहते हैं, जब हम तुम्हें विदा करने के लिए स्टेशन तक छोड़ने जाते और तुमसे हम कहते कि रुक जाओ, पर तुम नहीं मानते, पर ऐसा तुमने कुछ भी नहीं किया, तुम यही टिक गए। तीसरे दिन की सुबह तुमने मुझसे कहा कि मैं धोबी को कपड़े देना चाहता हूँ। यह आघात अप्रत्याशित था, इसकी चोट मार्मिक थी, मतलब मेरे दिल को चोट करने वाली ये बात थी, क्योंकि इससे मुझे अंदाज़ा लग गया था कि धोबी से कपड़े धुलवा कर तुम फिर से अगले दूसरे तीसरे दिन यहीं रहना चाहते हो। तुम्हारे सामीप्य की बेला अचानक यूं रबर की तरह खिंच जाएगी, इसका मुझे अनुमान न था। पहली बार मुझे लगा कि अतिथि सदैव देवता नहीं होता, वह मानव और थोड़े अंशों में राक्षस भी हो सकता है। अब यहाँ पर लेखक ने ऐसा क्यों कहा है कि वह थोड़े अंशों में राक्षस भी हो सकता है? इसका अर्थ है कि जब एक अतिथि किसी के घर जाकर उनके समय की बर्बादी करता है, उनके लिए काम बढ़ा देता है, उसके बाद भी वह जाने का नाम नहीं लेता, तीन दिन चार दिन के बाद भी, तो निश्चित तौर पर वह राक्षस की तरह लेखक को यहाँ पर लग रहा है। किसी लॉन्ड्री पर दे देते हैं, जल्दी धुल जाएंगे, मैंने कहा। मन ही मन एक विश्वास पल रहा था कि तुम्हें जाने की जल्दी होगी। कहाँ है लॉन्ड्री? चलो चलते हैं, मैंने कहा और अपनी सहज बनियान पर औपचारिक कुर्ता डालने लगा। कहाँ जा रहे हैं? पत्नी ने पूछा। इनके कपड़े लॉन्ड्री पर देने हैं, मैंने कहा। मेरी पत्नी की आंखें एकाएक बड़ी हो गई। आज से कुछ वर्ष पूर्व उनकी ऐसी आंखें देखकर ही मैंने अकेलेपन की यात्रा समाप्त कर बिस्तर खोल लिया था। पर अब जब वे ही आंखें बड़ी बड़ी होती है तो मन छोटा होने लगता है। वे इस आशंका और भय से बड़ी हुई थी कि अतिथि और कितने दिन यहाँ ठहरेगा, और आशंका निर्मूल नहीं थी। अतिथि, तुम तो जा ही नहीं रहे, लॉन्ड्री पर दिए गए कपड़े भी धुल कर आ गए हैं और तुम यहीं हो। तुम्हारे भारी भरकम शर तुम्हारे भारी भरकम शरीर से सिलवटे पड़ी चादर भी बदली जा चुकी है और तुम यहीं हो। तुम्हें देखकर फूट पड़ने वाली मुस्कुराहट भी धीरे धीरे फीकी पड़ती हुई अब लुप्त हो गई है। ठहाकों के रंगीन गुब्बारे जो कल तक कमरे के आकाश में उड़ते थे, अब कहीं नहीं दिखाई पड़ते।
बातचीत की उछलती हुई गेंद चर्चा के क्षेत्र के सभी कोनलों से टप्पे खाकर सेंटर में आकर चुपचाप पड़ी है। यहाँ बातों की गेंद क्यों कहा गया है? क्योंकि एक व्यक्ति बात शुरू करता है, दूसरा व्यक्ति उसे कैच करता है, बात को आगे बढ़ाता है। उसी तरह से जिस तरह से गेंद फेंकी और कैच की जाती है, तो बात करने का सिलसिला कुछ इसी तरह से चलता है। इसीलिए यहाँ पर उसे बातों की गेंद कहा गया है। ये प्रश्न पूछा जा सकता है, इसके लिए तैयार रहिएगा। और ठहाकों के रंगीन गुब्बारे, अर्थात जब मेहमान आते हैं तो हंसी मजाक का सिलसिला जो चलता है उसे कहा गया है ठहाकों के रंगीन गुब्बारे। अब जो है वो सब बंद हो चुका है माहौल, क्योंकि सारी बातें खत्म हो चुकी है। अब इसे न तुम हिला रहे हो न मैं हिला रहा हूँ। मैं कल से इस, लेखक कह रहे हैं, इस गेंद को अब कोई भी नहीं हिला रहा, अर्थात हमारे बीच एक चुप्पी आ गई है। मैं उपन्यास पढ़ रहा हूँ और तुम फिल्म की पत्रिका के पन्ने पलट रहे हो। शब्दों का लेन देन मिट गया है, चर्चा के सारे विषय चूक गए हैं, अर्थात चर्चा के सारे विषय भी अब खत्म हो गए हैं। हम सारे विषयों पर भरपूर बातें कर चुके हैं, परिवार, बच्चे, नौकरी, फिल्म, राजनीति, रिश्तेदारी, तबादले, पुराने दोस्त, परिवार नियोजन, महंगाई, साहित्य और यहाँ तक कि आंख मार मार के हमने पुरानी प्रेमिकाओं का भी जिक्र आपस में कर लिया। हमारे सारे विषय अब बातचीत के खत्म हो चुके हैं। अब एक चुप्पी है हमारे बीच में। सौहार्द अब शनि शनि बोरियत में रूपांतरित हो रहा है। भावनाएं गालियों का स्वरूप ग्रहण कर रही हैं, पर तुम जान नहीं रहे अतिथि, किस अदृश्य गोंद से तुम्हारा व्यक्तित्व यहाँ चिपक गया है। मैं इस भेद को सपरिवार नहीं समझ पा रहा हूँ। बार बार यह प्रश्न मन में उठ रहा है, tum kab jaoge atithi? कल पत्नी ने धीरे से पूछा, कब तक टिकेंगे ये? मैंने कंधे उचका दिए, अर्थात मैं क्या कह सकता हूँ, मैं तो आज खिचड़ी बना रही हूँ, हल्की रहेगी। तो लेखक ने आगे से कहा, बनाओ बनाओ। सत्कार की उष्मा समाप्त हो रही थी, डिनर से चले थे, अब खिचड़ी पर आ गए हैं। इस पर भी प्रश्न आता है, डिनर से चले थे, खिचड़ी पर आ गए हैं, इसका क्या अर्थ है? इसका अर्थ है कि हमने बड़े चाव से तुम्हारा स्वागत किया, तुम्हारे लिए डिनर तैयार किया, लेकिन अब हम सारे स्वागत आवभगत करके थक चुके हैं, अब हम खिचड़ी पर आ चुके हैं, अर्थात बिल्कुल साधारण सा भोजन तुम्हें यहाँ पर अब मिलेगा। अब भी अगर तुम अपने बिस्तर को गोलाकार रूप प्रदान नहीं करते तो तुम्हें हो सकता है उपवास तक जाना पड़े। तुम्हारे और मेरे संबंध एक संक्रमण के दौर से गुजर रहे हैं। तुम्हारे जाने का यह चरम क्षण है, तुम जाओ ना अतिथि।
तुम्हें अच्छा लग रहा है ना? मैं जानता हूँ दूसरों के घर में अच्छा ही लगता है। अगर बस चलता तो सभी लोग दूसरों के यहाँ जाकर रहते, पर ऐसा नहीं हो सकता। अपने घर की महत्ता के गीत इसी कारण गाए जाते हैं कि होम को इसी कारण स्वीट होम कहा जाता है कि लोग दूसरे के होम की स्वीटनेस को न काटने दौड़ें। अर्थात अपने होम को स्वीट होम इसलिए कहा जाता है कि प्यार से लोग अपने घरों में रहें, किसी के घर की स्वीटनेस को काटने ना दौड़ें, अर्थात दूसरों के घर जाकर उनके घर में दखल अंदाजी करके उनके घर का माहौल कड़वा न करें। तुम्हें यहाँ अच्छा लग रहा है, पर सोचो प्रिय कि शराफत भी कोई चीज़ होती है और गेट आउट भी एक वाक्य है जो बोला जा सकता है। अपने खर्राटों से एक और रात गुंजायमान करने के बाद कल जो किरण तुम्हारे बिस्तर पर आएगी, यहाँ तुम्हारे आगमन के बाद के पांचवें सूरज की किरण होगी वो। आशा है वह तुम्हें चूमेगी और तुम घर लौटने का सम्मानपूर्ण निर्णय लोगे। मेरी सहनशीलता की वह अंतिम सुबह होगी। अंदर ही अंदर लेखक ने ये सारी बातें उससे कह दी कि यह आखिरी सुबह होगी तुम्हारी मेरे घर में, अगर इसके बाद भी तुम यहाँ टिके रहे तो मेरी सहनशीलता जवाब दे जाएगी। उसके बाद मैं स्टैंड नहीं कर सकूँगा, मैं लड़खड़ा जाऊँगा, अर्थात मैं कुछ गलत भी तुम्हारे साथ बोल सकता हूँ। मेरे अतिथि, मैं जानता हूँ कि अतिथि देवता होता है, पर आखिर एक मनुष्य भी, पर आखिर मैं भी तो एक मनुष्य ही हूँ। मैं कोई तुम्हारी तरह देवता नहीं हूँ। एक देवता और एक मनुष्य ज़्यादा देर एक साथ नहीं रह सकते। देवता तो दर्शन देकर लौट जाते हैं, तुम भी लौट जाओ ना अतिथि। इसी में तुम्हारा देवत्व सुरक्षित रहेगा, इसी में तुम्हारी इज्जत बनी रहेगी। यह मनुष्य अपनी वाली पे उतरे, उससे पूर्व तुम यहाँ से लौट जाओ। लेखक कहते हैं, उफ, तुम कब जाओगे अतिथि। तो उम्मीद करती हूँ पाठ आपको समझ में आ गया होगा और पढ़ने का अंदाज़ आपका भी ऐसा ही होना चाहिए। रीडिंग स्किल्स डेवलप करने के लिए आप मेरे सभी पाठ मैंने किस ढंग से पढ़े हैं उन्हें ध्यान से सुनिए। दो चार बार सुनने के बाद आपको भी उसी अंदाज में पाठ को पढ़ना आ जाएगा। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय, नमस्कार।